नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है एक्साम पाथ फाइंडर में जहां हम आपके लिए government jobs, competitive exams, admission और vacancy से related latest information और alerts लेकर आते हैं तो चलिए दोस्तों पढ़ते हैं आज की वीडियो की तरफ तो दूस्तों जासा कि आप देख सकते हैं आज की वीडियो में हम बात करेंगे deputy regional enforcement officer post के बारे में जो office of the development commissioner में होंगी और hand rooms और ये vacancy deputation और absorption के मात्यम से भरी जाएंगी इसके लिए जो ज़रूरी qualification होनी चाहिए वो analogous post holding होनी चाहिए रेगुलर basis पे पेरेंट के ट्रेंटर डिपार्टमेंट में और साथी पांच साल की service होनी चाहिए ग्रेट रेंडर्ड में appointment के बाद regular basis पे लेवल 10 के pay matrix में रुपी 56,100 से 1,77,500 और टिगरी होनी चाहिए होना चाहिए और reservation of articles for production act 1985 में textile control order में technical aspects of handloom में diploma होना चाहिए है handloom technology और textile technology में recognized university से और साथ साल का experience होना चाहिए enforcement में application mode जो है वो offline है तो आपको इसके विन है test पे अप्लिकेशन भीचन होगी जो है chief enforcement officer office of the development commissioner of four handlooms ministry of textiles रूम नमबर 55A उत्योग बवन नियुदेरी 00001 अपने relevant documents के साथ अधिक जानकारी जैसे कि eligibility criteria fee pattern and access place of posting और रनने के लिए आप नीचे देगा attachment को भी गोत्यूग कर सकते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों यहांप आपको सारे attachment given है आप आपको official notification भी given है official notification में सारे information आपको मिल जाए कि दोस्ते जैसे कि age limit eligibility criteria number of frequency space of posting तो ऐसी जानकारी कि लिए आप हमारे platform alert.exampathfinder.com पर विजिट कर सकते हैं और जहां से जाके आप official notification download कर सकते हैं जब आप उसे download करेंगे तो वह कुछ इस तरह से open होगा जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरह से आपको official notification है paymatrix दे रखा है रूपी 67,700 से 2,8700 of 7th CPC last date दे रखिए कि जो starting date है वह सब इस February 2022 है last date है April 2022 यहां पर आपने official website भी दे रखिए जब है www.handloom.nic.in vacancy 2 ही है तो आप से चल्शे चल्द अप्लाए करें age limit है 18-56 साल यहां पर mail ID for number भी given है थाकि अगर आपको कोई query होता आप उनसे direct contact कर सकते हैं number of post, name of the post, mode of recruitment reputation है, essential qualification given है और curriculum वाइट परफॉर्मा गिवन है जिसको आपको फिल करके भीजना होगा given address पे तो आप इसे देख सकते हैं इस तरह से आपको official notification है आपको Hindi और English डोन लेंग्विज में मिल साएगा आप चौन से भी language में comfortable हो आप उस language में इसको गोथरू कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए दोस्तों आप हमारे forum community.exampathfinder.com पर विजिट कर सकते हैं इसका लिंक है मैं description box में आप लोग के लिए डाल दूँगी और अगर आपकी कोई query हो या फिर आप कुछ पूशना चाहते हो तो यहाँ पी नीचे reply box given है जाप रिप्लाय करके अपन जिस पर जाके आप application से related और अधिक जानकारी ले सकते हैं देखें दोस्तों इस तरह से इनकी website है आप यहाँ पर application से related सारी information ले सकते हैं जब आप उसे खोलेंगे तो वह कुछ इस तरह से open होगी तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मैं आशा करती हूँ कि आपको अब ऑंच है तरह से उोग्जार से जावका प्लाबrone स्टच में होगी तोस्तों आप पता हैं करता हैं